Dear students, good morning. I am Renu Rathi and today I am going to start chapter number 1 of maths and whose title is Shapes and Space. Shapes का मतलब डिफरेंट डिफरेंट शेप्स जैसे ट्राइंगल, रेक्टेंगल, सर्कल, ये शेप्स होती हैं। स्पेस का मतलब क्या है यहाँ पे कि पोजीशन, किसी चीज़ की, किसी थिंग की, किसी एनिमल की क्या पोजीशन है, ठीक है, कि वो इनसाइड है, आउटसाइड है, ऑन है, अंडर है, ठीक है। ये क्या होती है, पोजीशंस होती हैं, मतलब कि स्पेस की वो कौन सी जगह पर है, ठीक है। तो सबसे पहला जो टॉपिक है वो क्या है, इनसाइड आउटसाइड, ठीक है, ये टॉपिक है। इनसाइड का मतलब अंदर की तरफ, आउटसाइड का मतलब बाहर की तरफ। अब देखिए इसके बारे में एक स्टोरी है इनसाइड एंड आउटसाइड के बारे में। द अरब, एक अरब है, ठीक है, एंड his camel, और उसका कैमल। अरब मतलब जो अरब देश का रहने वाला है, एक पर्सन है ये, और उसके साथ एक कैमल है। It was a cold winter day, ये एक ठंडी, कोल्ड विंटर मतलब जो ठंड, ठंडी सर्दियां हैं उनका दिन है, ठीक है, डे है। द अरब, देखो अब अरब को लिखा नहीं गया है, सिर्फ उसकी पिक्चर बनाई गई है, द अरब। लेकिन हम क्या पढ़ेंगे इसको, अरब, क्योंकि वहां पे इसने डिनोट कर दिया अरब को कि ये अरब है, ठीक है। The Arab was travelling on the camel back. अब देखो कैमल भी नहीं लिखा है, लेकिन हमें कैमल बोलना है कि जो अरब था वो ट्रैवल कर रहा था, यात्रा कर रहा था। वाज मतलब था, ट्रैवलिंग मतलब यात्रा कर रहा था, ठीक है। ऑन the back, back पे, किसकी बैक पे, कैमल की बैक पे, कैमल बैक बोला ना, on the camel back, camel की बैक पे मतलब ऊंट की पीठ पे, बैक मतलब उसकी पीठ। एट नाइट, रात के समय, the Arab pitched his tent, रात के समय जो अरब है उसने अपना टेंट खोल लिया, मतलब लगा लिया, पिच कर लिया मतलब लगा लिया। एंड वेंट इनसाइड it, और उसके अंदर चला गया, टेंट के अंदर चला गया। The camel was outside, जो कैमल था वो कहाँ था, बाहर की तरफ था। जो अरब है वो इनसाइड था और कैमल आउटसाइड था, ठीक है। देखिए नेक्स्ट पिक्चर में दिखा रखा है कि ऐसे बैठे हुए। अब देखिए क्या होता है डेजर्ट में, क्या होता है, जो दिन होते हैं वो वेरी हॉट होते हैं, मतलब बहुत गर्मी होती है वहाँ पे, और जो रात होती है, नाइट होती है, वो वेरी कोल्ड होती है, ठीक है, मतलब बहुत ठंड होती है रात के समय। दिन के समय गर्मी पड़ती है और रात के समय ठंड हो जाती है, क्योंकि जो सैंड होती है वो जल्दी ठंडी हो जाती है, इसलिए।
अब देखिए क्या कहता है, कैमल कह रहा है, देखो ये ऐसे निशान लगा हुआ है यानी कि कैमल कह रहा है, ठीक है। May I put my neck inside, may I मतलब परमिशन मांग रहा है अरब से कि क्या मैं अपनी नेक मतलब अपनी गर्दन अंदर पुट कर लूँ, मतलब रख लूँ, अंदर ले आऊँ टेंट के, क्योंकि it was too cold outside, क्योंकि बाहर की तरफ बहुत ठंड है। टू कोल्ड मतलब बहुत ज़्यादा ठंड है, ठीक है। अब देखिए जो अरब है वो क्या कह रहा है, देखो अरब की तरफ इंडिकेट कर रहा है ना, ये एरो इसकी तरफ लगा रखा है, तो इसका मतलब ये बोल रहा है ओके, ये कहता है ठीक है, you may put your neck inside, तुम अपनी नेक को अंदर की तरफ रख सकते हो, ठीक है। अब देखिए फिर क्या कहता है कैमल, अब अंदर रख ली उसने गर्दन, फिर से क्या कहता है, may I put my front legs inside, it is too cold outside, कि जा क्या मैं अपने आगे वाले पैर, फ्रंट मतलब आगे वाले पैर अंदर रख सकता हूँ, क्योंकि it was it is too cold outside, ये है बाहर बहुत ठंड है। Okay, you may put your front legs inside, फिर से अरब क्या कहता है, ठीक है तुम अपने फ्रंट लेग्स अंदर रख सकते हो, ठीक है। अब रख लिए उसने, लेग्स भी रख लिए, देखो। अब लेकिन फिर से क्या पूछ रहा है, can I come inside, it is too cold outside, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, बाहर बहुत ठंड है। ओह no, the tent is too small for both of us, अरे नहीं, जो टेंट है वो बहुत छोटा है हम दोनों के लिए, ठीक है। अब देखिए अब क्या कर रहा है camel, so I am coming inside, इसलिए मैं अंदर आता हूँ, आ रहा हूँ, एंड you go outside, और तुम बाहर जाओ। देखिए अब कैमल अंदर आ गया पूरा का पूरा, है ना, इट्स फनी ना, मजे आ रहे हैं इस पोएम में, इस एक स्टोरी है लगभग ये, ठीक है, स्टोरी। ये अंदर आ गया और अरब देखो बाहर आ गया है, मतलब ये कैमल ने इसको बाहर निकाल दिया है पूरी तरह से। अब देखिए यहाँ, देखिए यहाँ पे जो कैमल है उसको लिखा, मतलब उसको आ, उसकी इमेज बनाई हुई है, पिक्चर बनाई हुई है, तो उसको कैमल लिखना है, मतलब बोलना है जहाँ पे भी हम इन्होंने पिक्चर बनाई हुई है। और अरब के लिए ये है और टेंट के लिए ये सिंबल है, ठीक है। अब ये एक इसके बारे में इसमें हमें क्या पता चला कि इनसाइड और आउटसाइड दो हमें पोजीशंस पता चली। इनसाइड का मतलब अंदर की तरफ और आउटसाइड का मतलब बाहर की तरफ। स्टार्टिंग में जो अरब था वो इनसाइड था ना, और जो कैमल था वो आउटसाइड था, आउटसाइड था। लेकिन एंड में क्या हुआ, जो कैमल है वो इनसाइड आ गया और अरब आउटसाइड आ गया, है ना। तो ये this is a funny story. Okay, अब देखिए बिगर एंड स्मॉलर।
बिगर और स्मॉलर कब यूज किए जाते हैं? जब हम किसी दो चीज में कंपेयर करते हैं कि कौन सी बड़ी है और कौन सी छोटी है, ठीक है। अगर हम सिंपली ये कहते हैं कि बिग और स्मॉल, तो हम सिर्फ क्या कहते हैं, एक ही चीज के बारे में बात कर रहे होते हैं कि ये चीज बड़ी है, ठीक है। लेकिन अगर हमें बिगर और स्मॉलर मतलब क्या कब यूज करते हैं बिगर और स्मॉलर, जब हमें दो चीजों में, किन्हीं दो चीजों में कंपेयर करना होता है तो हम बिगर और स्मॉलर का यूज करते हैं। तो remember when we want to compare any two things then we can use bigger and smaller. अब देखिए टिक द बिगर, अब बिगर इनमें से कौन है, इन दोनों में से बड़ा कौन है, कौन है bigger one, this one hippopotamus, ठीक है, राइनो, राइनो नहीं हिपोपोटेमस है ये, राइनो नहीं है, हिपोपोटेमस है, ठीक है। तो दिस टिक कर देंगे हम इसको। उसके बाद देखिए टिक द स्मॉलर, अब ये लीव और ये लीव, लीफ है, दो लीफ है, एक लीफ एक ये लीफ, दो लीव्स हैं, तो इनमें से स्मॉलर कौन सा है, तो this one is you, as you can see, आप देख सकते हैं कि ये छोटा हमें नजर आ रहा है, तो दिस इज स्मॉलर, ठीक है, स्मॉलर ये है। अब काव और स्क्वायरल, एक स्क्वायरल है गिलहरी है और एक काव है, इन दोनों में से कौन छोटा है, गिलहरी है ऑफकोर्स, है ना, छोटी है वो, स्मॉलर है as compare to cow, cow की बजाय ये छोटी है। टिक द स्मॉलर टायर, अब देखिए ये दो बच्चे टायर से खेल रहे हैं ना, टायर से खेल रहे हैं, तो कौन सा टायर छोटा है, ये है। आप भी कभी खेलते हो टायर से? यस, एक अच्छा गेम है ये भी, ठीक है। अब देखिए ये तो था स्मॉलर और बिगर, कि जब हमें दो चीजों में कंपेयर करना हो तब हम बिगर और स्मॉलर का यूज करते हैं। देखो दो दो चीजें थी सारी, है ना। अब आ गया बिगेस्ट एंड स्मॉलेस्ट, कि जब हमें दो से ज्यादा चीजों के बीच में बताना हो या कंपेयर करना हो, कंपेयर का मतलब कि हमें तुलना करनी हो कि कौन सी सबसे बड़ी है, ठीक है। कंपेयर का मतलब ये होता है कि बहुत सारी चीजों में से बताना हो कि कौन सी सबसे बड़ी है और कौन सी सबसे छोटी है, तो हम बिगेस्ट और स्मॉलेस्ट का यूज करते हैं। देखिए टिक द स्मॉलेस्ट ट्री, अब इन तीनों में से, अब देखिए पहले इन दोनों में से देखो कौन सबसे छोटा है, ये है। फिर इन दोनों में से देखो कौन छोटा है, ये छोटा है, दिख ही रहा है तीनों में से सबसे छोटा ये है। सबसे छोटा यानी कि तीन चीजें देगी और उनमें सबसे छोटा, मतलब तीन से ज्यादा भी हो सकती थी, चार भी हो सकते थे ट्री, पांच भी हो सकते थे, तो पांच ट्री में से हमें बताना होता कि सबसे छोटा कौन सा है, तो हम स्मॉलेस्ट वर्ड का यूज करते हैं।
ठीक है, अब देखिए टिक द बिगेस्ट एनिमल. अब इन तीनों एनिमल्स में से सबसे बड़ा एनिमल कौन है? ये है एलिफेंट ऑफ कोर्स, तो एलिफेंट पे हम करेंगे। बिगेस्ट मतलब सबसे बड़ा, मतलब ज्यादा चीजों में से जो सबसे बड़ा हो। टिक द स्मॉलेस्ट फ्रूट. अब देखिए तीन फ्रूट हमें दिए गए हैं, इनमें से सबसे छोटा ये है, स्मॉलेस्ट मतलब सबसे छोटा। टिक द बिगेस्ट बबल. अब ये देखिए बच्चा एक बबल बना रहा है, आप भी बनाते होंगे कभी, तो आप देखिए ये सबसे बड़ा बबल कौन सा है ये पूछ रहा है। ठीक है, बिगेस्ट बबल ये है तो इस पे टिक करेंगे। आप भी बबल्स बना सकते हैं और फिर देख सकते हैं कि आपका सबसे बड़ा बबल कौन सा है। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट है टॉपिक टॉप एंड बॉटम। किसी एक चीज पे क्या चीज है जो टॉप पे है, ठीक है, किसी भी चीज के ऊपर होगा वो। टॉप मतलब सबसे ऊपर, उसके ऊपर वाले हिस्से में, और बॉटम उसके नीचे वाले हिस्से पे। अब देखिए यहाँ पे अगर हम ट्री की बात करें, ठीक है, यहाँ पे बच्चे खेल रहे हैं, ठीक है, और ये एक पार्क का सीन दिखाया गया है। देखिए चलो झूले की बात करते हैं पहले। ये क्या स्लाइड है, एक स्लाइड पे एक बच्चा ऊपर बैठा है तो इसको हम क्या कहेंगे, टॉप, ठीक है, और एक नीचे है, इसको हम बॉटम कहेंगे, और देखो दूसरा इधर नीचे है तो उसको भी हम बॉटम कहेंगे। देखिए बॉटम, ये बॉटम लिखा हुआ है, यहाँ टॉप लिखा हुआ है। इधर देखिए एक स्पैरो बैठी है किस पे, ट्री के बिल्कुल चोटी पर, ठीक है, टॉप मोस्ट मतलब उसके चोटी पर बैठी है, ऊपर बैठी है, तो उसको हम टॉप कहेंगे। ठीक है, टॉप पर है उसकी पोजीशन, कहाँ पर उसकी पोजीशन, टॉप पे है। उसके बाद देखिए बॉटम, एक कैट उसके पेड़ के बॉटम पे है, मतलब नीचे है यहाँ पे, ठीक है, बिल्कुल बॉटम पे है। अगर यहाँ होती, यहाँ कहीं बैठी होती ट्री पे, तो वो बॉटम नहीं कह सकते थे हम, बिल्कुल नीचे है ये तो बॉटम कहेंगे। अब देखिए tick the pot on the top, कौन सा पोट जो टॉप पे है। देखिए तीन पोट हमें दिखाए गए हैं, बर्त मतलब, अम, मटके हैं, तीन पोट हैं। सबसे टॉप में कौन है, ये है, ये है दिस वन, और ये बॉटम में है। ठीक है, अब कहता है tick the animal at the bottom of the stairs. कौन सा एनिमल स्टेयर्स में बॉटम पे है, ये है, दिख ही रहा है, ये तो टॉप पे है और ये बॉटम पे है। ओके, अब देखिए नियरर एंड फार्दर, नियर का मतलब पास, फार का मतलब दूर। अब लेकिन दो चीजों में हमें फिर से कंपेयर करना है। देखो नियरर, जब भी ई आर लगा होगा, नियर के साथ में ई आर लगा दिया, नियरर बन गया।
ठीक है, उसके बाद फार के पास साथ हमने farther T H E R लगा दिया तो फार्दर बन गया, ठीक है। तो ये क्या है, फिर से ये कंपेयर करने के लिए है दो चीजों में, ठीक है। नियर का मतलब पास होता है, फार का मतलब दूर होता है, लेकिन अब हम कंपेयर कर रहे हैं इसलिए ई आर लगा दोनों में। जैसे स्मॉलर और बिगर में लगा था ना, ऐसे ही हम उस टाइम भी दो चीजों में कंपेयर कर रहे थे कि कौन सी छोटी है कौन सी बड़ी है। अब कौन सी पास है और कौन सी दूर है, दो चीजों में कौन सी पास है कौन सी दूर है। Tick the bird nearer to home, देखो एक घर दिखाया गया है इसके पास, नियरर का मतलब उसके पास, लेकिन इन दोनों बर्ड्स में से कौन है, ये वाला बर्ड है, तो इस पे हम टिक करेंगे। उसके बाद देखिए tick the cat farther from the tree, कि कौन सी कैट है जो किससे, ट्री से, ये वाला ट्री दिखा रखा है, इससे दूर है, ठीक है। एक तो रैट है यहाँ पे, चूहा है, और एक कैट ये है और एक कैट ये है, दो कैट है यहाँ पे, कौन सी लेकिन फार्दर है इन दोनों में से, इन कैट्स में से कौन सी दूर है, तो ये है दूर, ठीक है। और यहाँ पे दो हैं, एक ही है, एक है यहाँ पे है, देखो ये इसके रॉक्स के पीछे छुपी हुई है, ठीक है, चूहे को पकड़ने के लिए। तो यहाँ पे है ये फार्दर, ये वाली कैट। तो फिर से देखो नियरर का मतलब पास, लेकिन दो चीज़ों में कौन सा सबसे पास है, ठीक है, तब हम नियरर यूज करेंगे। और फार्दर भी ऐसे ही दो चीज़ों में जो दूर हो उसको हम फार्दर, जैसे यहाँ पे ये कैट दूर थी, ये वाली पास थी, ये नियरर थी और ये फार्दर थी, ठीक है। इसी तरह से जब हमें ज़्यादा चीज़ों में से बताना हो कि कौन सी सबसे पास है और कौन सी सबसे दूर है, तब हम नियरेस्ट और फारदेस्ट का यूज़ करते हैं बेटे। अब देखिए, अगर हमें झूले से झूले से कंपेयर करना है, झूले से उस उन उनकी पोजीशंस देखनी है, किसकी, बच्चों की, ठीक है। अगर हमें झूले के नियरेस्ट पूछा जाए, अब देखो तीन बच्चे हैं यहाँ पे, है ना, हमसे झूले के कंपैरिजन में, मतलब झूले के पोजीशन के साथ बताना है कि झूले के मतलब स्विंग के नियरेस्ट कौन है, सबसे पास कौन है तीनों में से, कौन है, ये लड़का है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ देखो, नियरेस्ट टू द स्विंग, कि स्विंग के पास है। उसके बाद सबसे दूर कौन है इन तीनों में से झूले से, ये है, ये लड़की फारदेस्ट फ्रॉम द स्विंग, सबसे दूर है ये तीनों में से। अगर चार पांच और भी बच्चे होते हैं यहाँ पे बीच बीच में तो सबके साथ कंपेयर करना था उस केस में हमें, लेकिन यहाँ पे तीन है तो तीन। अब देखिए, tick the puppy farthest from the tree, ठीक है, उस पपी को टिक करना है जो सबसे दूर है, फारदेस्ट का मतलब सबसे दूर कौन है, देखो चार चार हमें पपी दिखाए गए हैं, तो सबसे दूर कौन है, ये है, सबसे दूर तो ये है, ये सबसे नियरेस्ट है, ये सबसे फारदेस्ट है, ये सबसे नियरेस्ट है ट्री के और ये ट्री से फारदेस्ट है। लेकिन अगर एक ही डॉग होता तो हम क्या बोलते, far from the tree only, लेकिन चार हैं इसलिए फारदेस्ट बोला है। ध्यान रखो, दो चीजों में हमें बताना हो कि पास कौन है तो नियरर, और दो तीन ज़्यादा चीज़ों में बताना है सबसे नियर कौन है, सबसे पास कौन है, तो नियरेस्ट। ऐसे अगर दो चीज़ों में एक ही चीज़ में बताना हो कि क्या है, दूर है पास है, तो नियर और फार का यूज़ करेंगे। और अगर हमें दो चीज़ों में बताना हो कि फार्दर सबसे दूर कौन है, दो चीज़ों में दूर कौन सा है, तो फार्दर, फार्दर का यूज़ करेंगे। और दो से ज़्यादा चीज़ों के बारे में बताना हो कि कौन सी दूर है, तो फार्देस्ट का यूज़ करेंगे। Tick the tree nearest to the bird. अब देखो बर्ड है एक यहाँ पे और तीन हमें ट्री दिए हैं, कौन सा सबसे नियरेस्ट है इसके, बर्ड के नियरेस्ट कौन सा है इन तीनों में से। देखो तीन चीजें इनमें से बताना है ना, तो नियरेस्ट का वर्ड यूज किया है हमने, तो ये है सबसे नियरेस्ट, तो टिक कर देंगे। Okay, that's all for today's class. Have a nice day.